जहारखन के छेत्री राजवनसों राजियों में मान भूम भी एक राज था जिसके मान सासक अपने कुरूता के लिए जाने जाते थे दोस्तों हमने जहारखन के छेत्री राजवनसों राजियों में बहुत सारे राजवनसों और जाराजियों के बार में पढ़ लिया था आप लोग डिस्क्रिशन में दे गए लिंक पर जाकर करके देख सकते हैं उसप को यहां पर आप लोगो जानकरे दे गई है तो यहां पर जो है राजवनसों में अभी मानभूम राज के बारे में बात करेंगे जिसके मान सासक लोग जो थे वे अपने कुरूता के लिए जाते थे को यहां पर इसके बारे में कुरू जानकरे को मैं बताता हूं तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं मानवनसी सासकों का सासनकाल ततकालेन हजारेवाग एवं मानभूम बरत्मान धनबाद और उसके आसपास का छेत्र था तो दोस्तों मानवनसी सासक जो थे उनका जो सासनकाल था उस समय का हजार बाग और मानभूम छेत्रमिता और अभी अगर हम लोग मानभूम को कहेंगे तो बरतमान का धनबाद और उसके आसपास का इलाका तो यहीं पर मानभनसी सासक लोग मानभनस के जो राजा थे वह लोग सासन करते थे आठमी सदी के दूद पानी सिलालेक और गोविंदपूर सिलालेक में इन मानभनसी सासकों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है तो दोस्तों यह जो मानभनसी सासक हैं इनके बारे में जानकारी हमें मिलती है आठमी सदी के दूद पानी सिलालेक में जो की हजारे पाक के द लब्त होती है दोस्तों मानवनस अत्याचारी थे दस्वें सदी के भूमिज सवराज आंदोलन का मुख्यकारण राजाओं का अत्याचारी था यहां पर इनके बार में चांदकर यह भी मिलती है कि मानवनस आत्याचारी थे और दुस्वे सदी में एक आंदोलन हुआ था हूं सब्र आदिवासियों का मानभूं का का यह हिस्सा छोड़कर पंचेत जाकर बसने का मुख्येकारन मान राजाओं का अत्याचार ही था जो सबर आधिवासी महिलाओं पर अत्याचार करते थे तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज और है कि सबर आधिवासी लोग जो थे वे लोग पहले मानभूम छेत्र में राते थे बहुत ही कुरूता पुरोग सासन किया करते थे और यह जो सबर आदिवासी महिलाएं हैं उन पर भी यह अत्याचार करते थे तो इन ही कारणों से यह सबर आदिवासी लोग मानभूम छेत्र को छोड़ करके पंचित छेत्र में जाकर के बस गे तो यहां पर हमने देखा कि मान और इस फास का इलना को कहते हैं वो इनके बाले में जो जानकायर्ययक रपधाती हुआ होती है हाजारे बाल के दूद पानी सिलीयालेग और गविंदपूर सिलीयालेग जोकी अहेंलब ल! अब हम एक और सासक के बारे में देख लेते हैं और यह है धालबों मुटा यह इसको देख क है संस्तापक के बारे में जाद जानकरी उपलब्द नहीं है पर संस्तापक के बारे में बताया जाता है कि इनके पिता धोबी जाती का था तथा माता ब्रामन जाती की थी दोस्तों यहाँ पर ढ़लबंस के जो संस्तापक हुए उनके बारे में कुछ जानकरी प्राप्त नहीं होती है जानकार अपले उपलब्द नहीं होती है लेकिन इनके बारे में ही कहा जाता है कि ये जो है धोबी जाती के जो इनके पीता और ब्रामन जाती की जो है इनकी माता तो इनहीं से ये ढालवनस के सास्तापक का जन्म हुआ था तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है यहाँ इनके पार में एक Boulder में एक चीज इंपोर्टेंट जानकार है कि ठालबनसी चाह सक जो थे वो नरभलिप्रथा के पोशक थे तो ये इंपोर्टेंट है कि ठालबनसी चाह समग में जब था उहां पर नरभल यानि की मनेशों की बली दिया जाता था उसमें तो इनको ये लोग पोशक थे कहने का मतलब कि ये इनको समर्चन परदान कर देते इनके सासन काल में ये सब होता था तो ये ढालवन सी सासक जो थे रखना है यहां पर मैंने आप लोग को मानबौ मानवन्स और ने बता दिया है तो उमीद करता हो कि आप लोगों को या से कर जान कर पुशिज आती है को सिन पुशिज आती है तो आप लोग इसको बना सकते हैं